इजी लेक्चर है, ठीक है। Today we will be studying waves. आज आपका वेव्स का फर्स्ट लेक्चर है एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग सबसे इजी लेक्चर है, ठीक है। आज वेव्स को हम ऐसा समझेंगे अच्छे से कि वेव्स का मतलब क्या होता है, वेव्स होती क्या है, ये अलग-अलग टाइप की जो वेव्स होती हैं, transverse, longitudinal, mechanical, non mechanical, ये क्या होती है, और थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट रिलेशन जो है वो भी हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। वैसे आपका जो डिस्प्लेसमेंट रिलेशन है वो अगली क्लास में हम डीपली समझेंगे, बट आज की क्लास में थोड़े से उसके जो बेसिक्स हैं वो समझ लेंगे, ठीक है। तो बहुत सिंपल चैप्टर है ये वाला भी। ऑसिलेशंस जिन बच्चों को समझ में आया, ऑसिलेशन से डायरेक्टली ये वाला चैप्टर निकल के आता है। तो ये चैप्टर समझने की कोशिश करते हैं कि हो क्या रहा है इधर, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन का क्या काम है कि जो चैप्टर का नाम है वो समझना है, है ना। सारे के सारे चैप्टर्स के इंट्रोडक्शन में आप क्या करते हो, चैप्टर का नाम ही तो समझते हो, है ना, कि ऑसिलेशन का मतलब क्या है मैम, उसके बाद थर्मोडायनामिक्स में मैम थर्मोडायनामिक्स का मतलब क्या होता है, ये तो, तो समझते हैं। तो इंट्रोडक्शन में यहाँ पर भी हमें बेटा वेव क्या होती है उसका मतलब समझना है, ठीक है। वेव क्या होती है उसका मतलब समझना है। तो इसका मतलब समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज पायल है हमारे पास, ठीक है, एक रस्सी बंधी हुई है दीवार से, रस्सी दीवार से बंधी हुई है, पायल एक पायल ने रस्सी को ऐसे किया, ऐसे, ठीक है, ये दिख रहा है सबको, पायल ने रस्सी को एक बार बस ऐसे करा। तो आप लोगों को भी पता है, मुझे भी पता है कि अगर आप रस्सी को इस तरीके से झुलाते हो, हिलाते हो, कुछ भी करते हो, तो आपकी रस्सी में इस तरीके की एक डिस्टर्बेंस ही क्रिएट हो जाती है, हो जाती है क्रिएट। और अगर आप धीरे धीरे उसको नोट करो, स्लो मोशन में उसको ऑब्जर्व करो, पायल के पास ऐसे ग्लासेस हैं स्लो मोशन वाले, तो वो दिखेगी कि धीरे धीरे ये जो डिस्टर्बेंस है ये आगे चली जाएगी, है ना, धीरे धीरे ये जो डिस्टर्बेंस है ये आगे चली जाएगी। तो यही तो आपकी वेव होती है ना बच्चा, यही तो आपकी वेव होती है। यस मैम, है ना बेटा।
Yes ma'am.
तो वेव का मतलब क्या है, एक डिस्टर्बेंस है इक्विलिब्रियम पोजीशन से। Wave is nothing but a disturbance from equilibrium position. वो रस्सी अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे थी, वो रस्सी खुश थी, पायल ने उसको हिलाया जिसकी वजह से रस्सी के अंदर एक डिस्टर्बेंस हुई क्रिएट, और अब वो डिस्टर्बेंस अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन से उस रस्सी को हिला चुकी है। तो अब ये डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गई है फ्रॉम इक्विलिब्रियम पोजीशंस, जो ट्रैवल भी कर रही है, विच ट्रेवल्स, ठीक है। ये होती है आपकी वेव, ये एक डिस्टर्बेंस है जो आपकी किसी भी तरीके से क्रिएट हो सकती है, डिस्प्लेसमेंट के टर्म्स में, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड के टर्म में, प्रेशर डिफरेंस के टर्म में, किसी भी तरीके से कुछ डिस्प्लेसमेंट, आपकी कुछ डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गई है जो आपकी अब ट्रैवल कर रही है, ठीक है। वेव्स की एक खास बात क्या होती है कि वेव्स के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो लेकिन ट्रैवल नहीं करते। ये वेव्स के अंदर एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो पार्टिकल्स देमसेल्व्स हैं, particles themselves do not travel, ठीक है। अब सबसे पहले मुझे ये बताओ, क्लास में डांस का कौन-कौन शौकीन है, किस-किस बच्चे को डांस पसंद है? यार मेरे को पसंद है, मैंने ऐसे कथक भी करा है पांच साल तक, ठीक है। वेरी गुड अनुष्का, बिल्कुल सही बोल रहे हो बेटा। Vibha also likes to dance, that is great. बाकी कोई बच्चा जिसको डांस पसंद हो?
ठीक है, तो ऐसे डांस का एक ऐसे ये वेव वाला स्टेप होता है, है ना, ऐसे ऐसे अजीब सब जो मेरे से नहीं होता है, बट ठीक है आप लोगों से हो सकता है तो आप भी ट्राई करो। ऐसे एक वेव टाइप का एक स्टेप होता है ना, तो वो डांस में होता है। आप कभी-कभी देखते हो कि लोग ऐसे चेन बनाकर भी ये वेव वाला स्टेप करते हैं, है ना। एक लोगों ने अपने हाथ पकड़ के चेन बना रखी है और उसमें भी ऐसे एक ये वेव वाला स्टेप करते हैं। तो उसके अंदर अगर आप उसको इमेजिन करो, जो इंसान है, इंसान तो अपनी जगह से नहीं हिलता ना, इंसान तो अपनी जगह पे ही रहता है, खाली ऊपर नीचे हो रहा है इंसान। वैसे ही अगर मैं हाथों से ऐसे वेव करने की कोशिश कर रही हूँ तो मैं थोड़ी इधर उधर जा रही हूँ, मैं यहाँ से उधर चली गई या फिर मैं यहाँ से इधर चली गई, ऐसा थोड़ी हो रहा है। मैं अपनी पोजीशन पे ही हूँ, मेरे हाथ अपनी पोजीशन पे ही है, बस वो ऊपर नीचे ऑसिलेट कर रहे हैं। ठीक है बेटा। ऐसे ही अगर आप एक और एग्जांपल लो तो आजकल ऐसे बड़े यूट्यूब पे वीडियोस चल रही हैं, इंस्टाग्राम पे वीडियोस होती हैं, ऐसे कूल कूल जो फुटबॉल मैचेस वगैरह होते हैं, तो वहाँ पे सारी की सारी सीट भरी हुई होती है। आप देखोगे स्टेडियम के अंदर वेव बनाते हैं लोग, कैसे सब लोग अपनी सीट पे ऊपर नीचे ऊपर नीचे बैठने लग जाते हैं, तो बेटा वो स्टेडियम के अंदर एक ट्रैवलिंग वेव बन जाती है। ठीक है, तो वेव की यही खास बात है कि वेव में जो पार्टिकल्स होते हैं वो ट्रैवल नहीं करते, बट पार्टिकल्स जो होते हैं वो ऑसिलेट करते हैं। ठीक है, पार्टिकल्स जो है वो अपनी जगह पे ही ऑसिलेट कर रहे हैं और एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, मोमेंटम ट्रांसफर हो रहा है, जिसकी वजह से आपकी जो वेव है वो आगे जाती है। ठीक है, आपकी एनर्जी जो है that is getting transferred, energy transfer हो रही है इधर और आपका मोमेंटम ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, आपका जो मोमेंटम है वो आपका ट्रांसफर हो रहा है, जिसकी वजह से आपकी जो वेव है वो आगे जाती है। ठीक है बेटा, is that okay? ठीक है, तो आपका वेव का मोशन जैसे इस वाले जो ये डायग्राम मैंने बनाया है उसमें कुछ इस तरीके से आपका वेव का इक्वेशन नहीं, वेव का मोशन हो रहा है। ठीक है, आपकी वेव कुछ इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, आपकी डिस्टर्बेंस आप देख सकते हो किस डायरेक्शन में। Is that okay guys? यहाँ तक क्लियर है सब बच्चों को?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, तो आपकी वेव की मोशन वाली जो डायरेक्शन है वो आप सब लोग देख सकते हो कि क्या डायरेक्शन है। इसमें हो क्या रहा है कि यहाँ पर आपकी ये कुछ डिस्टर्बेंस क्रिएट हो गई है, जो ये आगे अब ये डिस्टर्बेंस ट्रेवल कर रही है। ठीक है, ये जो डिस्टर्बेंस है this is moving forward and wave is moving in this direction. ठीक है, तो आपका जो मोशन ऑफ डिस्टर्बेंस रहेगा वो ऐसे रहता है, मोशन ऑफ डिस्टर्बेंस थोड़ा सा ऊपर की साइड पे रह रहा है, motion of disturbance. All right, तो अब यहाँ से आप वेव की एक अच्छी डेफिनेशन और लिख सकते हो, वेव मोशन की एक अच्छी डेफिनेशन लिख सकते हो कि वेव मोशन जो होता है उसके अंदर आपकी ट्रांसफर ऑफ डिस्टर्बेंस हो रही है। ठीक है, wave motion involves transfer of disturbance, transfer of disturbance, disturbance मतलब ट्रांसफर ऑफ एनर्जी। ठीक है, वेव मोशन का मतलब है कि ट्रांसफर ऑफ डिस्टर्बेंस हो रहा है या ट्रांसफर ऑफ एनर्जी हो रहा है from one point to another, from one point to another, Without actual transport of matter, without actual transport of matter. तो इसका मतलब यही है,
मैम it मीन्स कि पार्टिकल्स मूव नहीं करते, एनर्जी ट्रांसफर होती है।
हाँ बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल सही। मैं यही बोल रही हूँ कि आपके जो पार्टिकल्स हैं वो मूव नहीं करते, बट एनर्जी जो है वो ट्रांसपोर्ट होती है। ठीक है, तो यही तो मैंने यहाँ पे लिखा ना बच्चा कि आपकी जो डिस्टर्बेंस है, जो एनर्जी है वो ट्रांसफर हो रही है, बट आपका ट्रांसपोर्ट ऑफ मैटर नहीं हो रहा, जो आपके पार्टिकल्स हैं वो मूव नहीं कर रहे। तो ये होती है आपकी वेव। यहाँ तक समझ में आया बच्चों? Is it clear till here?
Yes ma'am.
ठीक है, वेरी गुड। तो अब इंट्रोडक्शन का ही एक और पार्ट है आपका कि वेव्स आपकी कौन-कौन सी टाइप की होती है। ठीक है बेटा, तो सबसे पहले ना वेव्स को आप दो तरीके से कैटेगराइज कर सकते हो। पहला तरीका है रिक्वायरमेंट ऑफ मीडियम। ठीक है, रिक्वायरमेंट ऑफ मीडियम का क्या मतलब हो गया कि वेव को आगे चलने के लिए, वेव को ट्रैवल करने के लिए क्या मीडियम की जरूरत है या फिर वेव वैक्यूम में ट्रैवल कर सकती है। तो इसके बेसिस पे बच्चों वेव को दो तरीके से बांटा गया है। एक होती है आपकी mechanical wave, you have mechanical wave, very good Anushka बेटा, मैकेनिकल वेव होती है, बिल्कुल सही बच्चा, नॉन मैकेनिकल वेव होती है। ठीक है, एक आपकी मैकेनिकल वेव होती है, एक आपकी नॉन मैकेनिकल वेव होती है। ऑलराइट, एक तो आपका ये क्राइटेरिया हो गया जिससे आप वेव को दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो। दूसरा क्राइटेरिया क्या होता है वेव को डिवाइड करने का, कि वेव किस डायरेक्शन में चल रही है और जो आपके पार्टिकल्स हैं वो किस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे हैं। ठीक है, तो अगर आप डायरेक्शन ऑफ वेव मोशन देखो, डायरेक्शन ऑफ वेव मोशन देखो, वेरी गुड, सब बच्चों को ऐसे याद है ये चैप्टर भी। And you look at direction of oscillation of particles and direction of oscillation of particles. ठीक है, तो बेटा इसके बेस पे भी आपकी जो वेव है वो दो तरीके से कैटेगराइज करी गई है। सब बच्चों ने बिल्कुल सही बोला है। एक आपकी ट्रांसवर्स वेव होती है जो थोड़ी सी इजी रहती है समझने में, ठीक है, एक आपकी ट्रांसवर्स वेव हो गई, दूसरी होती है आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव। इसको लॉन्गिट्यूडनल भी बोलते हैं, but I am more comfortable with longitudinal. तो अगर आपको लॉन्गिट्यूडनल बोलना है आप लॉन्गिट्यूडनल बोलो, it's completely your call. ठीक है, इसको हम लॉन्गिट्यूडनल वेव भी कहते हैं। ऑलराइट, ये कैटेगरी समझ में आई कि हाँ दो तरीकों से हम वेव को दो तरीकों से डिवाइड कर सकते हैं। अब हम सारी की सारी को एक एक करके समझेंगे। यहाँ तक क्लियर है बेटा?
Yes ma'am.
ठीक है, तो सबसे पहले आप देखो कि हमने डिवाइड किया था वेव को कि उसको मटेरियल की रिक्वायरमेंट है या नहीं, मैकेनिकल और नॉन मैकेनिकल में। तो मैकेनिकल वेव्स वही होती है आपकी जिनको मीडियम चाहिए होता है ट्रैवल करने के लिए। ठीक है, they require medium to travel.
They require a medium to travel. तो इसके तो बहुत सारे एग्जाम्पल समझ लो। एक एग्जाम्पल तो यही समझ लो, वेव्स ऑन अ स्ट्रिंग, है ना। अभी तो हमने देखा कि भाई रस्सी के ऊपर वेव बन रही है, वो पायल बना तो रही थी, पायल ही बना रही थी ना बेटा, कि एक एक एंड से रस्सी बंधी हुई थी, एक एंड से वो ऐसे ऐसे फ्लिक कर रही थी तो वेव बन रही थी। तो वो वेव बनने के लिए रस्सी की तो जरूरत है ही, तो मीडियम की जरूरत पड़ गई, ठीक है। सिमिलरली अगर आप साउंड वेव के बारे में बात करो, आप साउंड वेव के बारे में भी बात कर सकते हो, बिल्कुल सही बेटा। Waves on water, बिल्कुल सही बेटा, वेव्स ऑन वाटर सरफेस भी लिख दिया मैंने, है ना।
Water waves,
साउंड वेव भी आपकी मटेरियल की जरूरत होती है, आप लोगों ने पढ़ा है कि साउंड आपकी वैक्यूम में ट्रेवल नहीं करती, तो साउंड वेव के केस में भी मटेरियल की जरूरत है। वो आपकी जो वाटर सरफेस के अंदर वेव्स बन रही है उसके अंदर भी आपको वेव बनाने के लिए वाटर की जरूरत है। अगर आपकी हवा के अंदर भी कोई वेव बन रही है तब भी आपको हवा की जरूरत है। तो ये है ना, तो ये सारी वेव्स में आपको मीडियम की जरूरत है ट्रैवल करने के लिए, तो इनको हम कहते हैं मैकेनिकल वेव।
Yes ma'am.
अगर आप स्प्रिंग के अंदर भी वेव बना रहे हो, अभी हम देखेंगे कि स्प्रिंग के अंदर भी आप वेव्स बना सकते हो, वो आपकी लॉन्गिट्यूडनल टाइप की वेव बनती है, ठीक है। तो अगर आप स्प्रिंग के अंदर भी वेव बना रहे हो तो वो भी आपकी मैकेनिकल वेव के अंदर आती है, क्योंकि हमें मीडियम की जरूरत है ट्रैवल करने के लिए। ऑल राइट बच्चों, moving on, non mechanical wave इसका बिल्कुल एग्जैक्ट ऑपोजिट हो गया। नॉन मैकेनिकल वेव को मटेरियल की रिक्वायरमेंट नहीं है, रिक्वायरमेंट ऑफ मीडियम नहीं है यहाँ पर, ठीक है। So these are the types of waves which do not require medium to travel, ठीक है। ये वेव्स बोलती है हम ऐसे वैक्यूम में से गुजरेंगे भाई, हमें मीडियम नहीं चाहिए। So these waves do not require medium to travel, ठीक है। तो इसका मतलब यही है कि आप वैक्यूम में इन वेव्स, मतलब ये जो वेव्स हैं ये आपकी वैक्यूम में भी ट्रैवल करती हैं। ऑल राइट बच्चों, तो इसका जो सबसे मेजर और सबसे बड़ा एग्जाम्पल होता है, हाँ बेटा, इसका सबसे मेजर एग्जाम्पल होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है।
Yes ma'am.
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है इसका example, light is an electromagnetic wave, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इसका एग्जाम्पल हो गया बेटा।
radio waves.
हाँ, ये सारी आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में ही आ जाएंगी बच्चों, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक में आपकी electromagnetic का पूरा एक स्पेक्ट्रम होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की अलग अलग फ्रीक्वेंसी होती है, अलग अलग वेवलेंथ होती है।
Ma'am मैम इंफ्रारेड रेज होती है wave?
हाँ, वो भी सारी इसी में आ जाएंगी, वो भी आपकी वेव वगैरह आएंगी तो इसी में आ जाएंगी, ठीक है। ईएम स्पेक्ट्रम होता है। अभी ये, ये सारा जो ये वाला पार्ट है ना, नॉन मैकेनिकल वेव वाला पार्ट, वो आप पढ़ोगे ट्वेल्थ क्लास के अंदर। तो पूरा एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का स्पेक्ट्रम होता है, उसमें सारी की सारी जो भी आपकी ये लाइट वेव्स हैं वो सारी की सारी इसी में आ जाती हैं, ठीक है बेटा। तो ईएम वेव में क्या होता है, अब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, या आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, या आपका कुछ मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये दोनों एक दूसरे से परपेंडिकुलर होते हैं और आपकी जो वेव होती है वो इनसे परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। जो आपकी वेव चल रही है वो इनसे भी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में चल रही होती है, तो इनका सुपर पोजिशन चलता है और आपकी वेव मूव करती है, ठीक है। तो इस तरीके का सिस्टम हो रहा होता है आपका। Is that okay guys? Mechanical non mechanical समझ में आया? सबसे पहले ये बताओ।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
Simple simple.
Yes ma'am.
Ma'am
चलो ऐसे ऐसे फील आ रही है ना चैप्टर की कि हाँ मैम नया चैप्टर शुरू करा है, वेव्स पढ़ रहे हैं मैम।
ठीक है, चलो अच्छी बात है बेटा। अब आ जाओ, अब हमने और एक तरीके से वेव्स को डिवाइड किया था ना ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल में, कि वेव किस डायरेक्शन में मूव कर रही है और पार्टिकल किस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे हैं। तो बेटा ट्रांसवर्स वेव के केस में क्या होता है, आपका जो पार्टिकल है, ये मेरा पार्टिकल है, ठीक है, बहुत बड़ा सा पार्टिकल बनाया ताकि सब बच्चों को क्लियरली दिख जाए। This is my particle and it is oscillating like this, ठीक है, ये ऊपर नीचे ऑसिलेट कर रहा है और जो आपकी वेव है उसकी डायरेक्शन कुछ ऐसे है, ठीक है, this is the direction in which wave is travelling, मतलब 90 डिग्री का यहाँ पर आपके पास एंगल बन रहा है। तो इस तरीके की वेव को हम ट्रांसवर्स वेव कहते हैं, ठीक है। तो ट्रांसवर्स वेव के अंदर क्या होता है, जो भी आपकी डिस्टर्बेंस है, डिस्टर्बेंस में पार्टिकल्स जिस डायरेक्शन में आपके ऑसिलेट कर रहे हैं, आपकी जो वेव है उसकी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव करती है। सबसे पहले बताओ, is that okay?
Yes ma'am.
ठीक है, चलो तो इसको समझने के लिए हम एग्जांपल लेते हैं वेव्स ऑन स्ट्रिंग का। वेव्स ऑन स्ट्रिंग, तो वेव्स ऑन स्ट्रिंग जो होती है वो आपकी ट्रांसवर्स वेव ही होती है बेटा। तो अगर आप किसी स्ट्रिंग की बात करो, ठीक है, यहाँ पर मैंने ये स्ट्रिंग ड्रॉ किया है सपोज, तो इसमें आप वेव कैसे बनाओगे, कुछ इस तरीके से आपकी वेव आएगी ना। सपोज आपके पास रस्सी है, ये कुछ देखा नहीं है क्या वो आजकल आज ऐसे जिम वगैरह की वीडियोस जिन बच्चों ने थोड़ी बहुत देखी है उसमें देखा है ना, ऐसे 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 करते हैं, आर्म्स की एक्सरसाइज होती है, बैक की होती है, किसकी होती है, ठीक है, ऐसे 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 करते हैं, उसमें ऐसे ऐसे पूरी वेव बनती है, है ना बेटा।
Ma'am yes ma'am.
तो अगर मैं वो कोई बच, कोई भी बच्चा है, सपोज विभा ही है, वो ऐसे ऐसे कर रही है और मैं उनकी एक फोटो ले लूं, तो कुछ इस तरीके से दिखेगी वो वाली वेव, है ना बेटा।
Yes ma'am.
फिर अगर मैं कुछ टाइम बाद फिर से फोटो लूं तो ये वाली वेव थोड़ी आगे बढ़ चुकी होगी, है ना। कुछ टाइम बाद अगर मैंने फोटो ली तो ये वाली वेव मैम थोड़ी आगे बढ़ चुकी होगी, हो सकता है नहीं हो सकता। फिर कुछ टाइम बाद अगर मैंने फोटो लूं तो मैम हो सकता है ना, फिर कुछ टाइम बाद फोटो लूं तो मैम हो सकता है ये वेव और आगे बढ़ गई हो, ठीक है, कुछ इस तरीके से हो गया हो मामला।
हो सकता मैम हो सकता है मैम।
तो बेटा यहाँ पर हो क्या रहा है, अगर मैं किसी एक पार्टिकल के बारे में बात करूं, सपोज मैं इस पार्टिकल के बारे में बात करूं, तो ये जो पार्टिकल है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा मस्त ऑसिलेट कर रहा है, है ना। ये वाला जो आपका पार्टिकल है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका ऑसिलेट कर रहा है, जिसकी वजह से आपकी ये वेव कुछ इस तरीके से डेवलप हो रही है, है ना। तो इसीलिए एसएचएम वेव्स के पहले पढ़ाया जाता है, क्योंकि ये देखा जाता है कि वेव आपकी तब बनती है जब सारे के सारे पार्टिकल्स मस्त ऐसे एसएचएम परफॉर्म कर रहे हैं अपनी जगह पे। वो देखा है ना, स्टेडियम के अंदर इंसान ऊपर नीचे बैठता ही तो है, उसी की वजह से तो पूरे स्टेडियम में वेव डेवलप हो जाती है, तो इंसान की ऑसिलेशन शुरू होती है, वेव डेवलप हो जाती है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि पार्टिकल्स आपके इस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे हैं, पार्टिकल्स जो है वो आपके इस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहे हैं, और वेव आपकी किस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, ऐसे इस डायरेक्शन में आपकी वेव ट्रेवल कर रही है। तो वेव्स ऑन स्ट्रिंग जो होता है that is one of the perfect examples of transverse wave. Is that okay guys?
Yes ma'am.
Yes ma'am very good एक और चीज आप नोट डाउन कर सकते हो कि ईएम वेव भी जो होती है that is also an example of transverse wave क्योंकि ईएम वेव में तो मैंने आप लोगों को बताया ही था कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड भी एक दूसरे से परपेंडिकुलर होते हैं और वेव भी जो होती है वेव का भी जो मोशन रहता है it is perpendicular to electric and magnetic field ठीक है तो जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रही है because of electric field magnetic field wave का मोशन उसके डायरेक्टली परपेंडिकुलर होता है। तो जिस केस में भी ये एंगल आपका 90 डिग्री के बराबर है पार्टिकल जिस डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है वेव जिस डायरेक्शन में मूव कर रही है if they are making an angle of 90 degree then you say that the wave is transverse is it okay बेटा?
Yes ma'am.
ठीक है,
Yes ma'am.
Yes ma'am.
इसकी इसकी अब आप ये एनिमेशन भी देख सकते हो बच्चों, ठीक है, यहाँ से भी आप लोगों को समझ में आएगा। तो अब ना एनिमेशन को इसको दो तरीके से देखो। सबसे पहले तो आप ये देखो कि आप देख सकते हो किसी भी एक पार्टिकल को ऑब्जर्व करो, किसी भी एक पार्टिकल को, सपोज मैं ये वाला पार्टिकल जो यहाँ पर है उसको ऑब्जर्व कर रही हूँ, तो बेटा ये पार्टिकल खाली ऊपर नीचे ही तो जा रहा है, है ना बेटा? एंजल बच्चा अभी आपको विजिबल है क्लास, बेटा इंटरनेट में कुछ दिक्कत होगी। तो अगर मैं किसी भी पार्टिकल के बारे में बात कर रही हूँ तो पार्टिकल तो अपनी जगह पे खाली ऑसिलेट कर रहा है ना, मतलब जो पार्टिकल है वो अपनी जगह से आगे नहीं जा रहा, पार्टिकल जितने भी हैं वो अपनी जगह पे खाली ऑसिलेट कर रहे हैं, वेव आपकी आगे बढ़ रही है। ठीक है बेटा, जो भी मेरा पार्टिकल है वो खाली अपनी जगह पे ऑसिलेट कर रहा है, सारे के सारे ये पार्टिकल्स अलग अलग फेज में है एक दूसरे से।
Yes ma'am.
ठीक है, all the particles are in different phase, they are oscillating in a different way, but every particle is just performing simple harmonic motion. और आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि जो पार्टिकल्स हैं वो इस तरीके से मूव कर रहे हैं। अब मैं यहाँ पे मैक्सिमम बना नहीं पा रही, ठीक है, जो भी मेरा पार्टिकल है वो ऐसे मूव कर रहा है। ठीक है, this is how my particle is oscillating, particle oscillating. और मेरी वेव किस डायरेक्शन में चल रही है? इस डायरेक्शन में। This is the direction in which my wave is moving. So this is a classic example of transverse oscillation, transverse motion. ठीक है, is this okay?
Yes.
Yes ma'am.
Clear है बेटा? तो अब चलो लॉन्गिट्यूडनल के बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो लॉन्गिट्यूडनल वेव में क्या होता है, अभी हमने देखा कि पार्टिकल जिस डायरेक्शन में ऑसिलेट करता है और वेव का मोशन जिस डायरेक्शन में होता है वो 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। लॉन्गिट्यूडनल के केस में आपका पार्टिकल जिस डायरेक्शन में ऑसिलेट करता है वेव भी आपकी उसी डायरेक्शन में मूव कर रही होती है। ठीक है, ये आपकी वेव मोशन है। वेव और पार्टिकल की बेसिकली ऑसिलेशन जो हुई होती है वो सेम तरीके से हो रखी होती है। ये आपका वेव मोशन है, ये आपका पार्टिकल है। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि पार्टिकल जिस डायरेक्शन में आपका ऑसिलेट कर रहा है उसी डायरेक्शन में आपकी वेव भी मूव कर रही है। तो इसका बेटा इस सिचुएशन में क्या होता है, जो आपका वेव ट्रैवल कर पाती है ना, वो कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शंस के थ्रू ट्रैवल करती है। ठीक है, wave travels through Compression and rarefaction, compression and rarefaction. तो इसको वैसे हम बाद में और अच्छे से एनालाइज करेंगे, अभी मैं आप लोगों को ब्रीफली अगर समझाऊं तो सपोज स्प्रिंग का एग्जांपल लो, ठीक है, take the example of waves on a spring. Spring के अंदर भी वेव्स बन सकती हैं, वेव्स ऑन स्प्रिंग। तो बेटा आप सपोज एक बच्चा है, स्प्रिंग एक साइड पे फिक्स्ड है, बच्चा ऐसे ऐसे कर रहा है बार बार स्प्रिंग के साथ में, तो वो भी बेटा वेव में रिजल्ट करती है। कैसे आपकी कुछ इस तरीके से वेव बनेगी, यहाँ पे स्प्रिंग पास है, यहाँ पे स्प्रिंग खुला है, फिर एकदम से स्प्रिंग फिर से पास है, फिर स्प्रिंग खुला है, फिर एकदम से स्प्रिंग फिर से पास है, फिर स्प्रिंग एकदम खुला है, और फिर आपकी ऐसे वेव ट्रेवल करेगी। फिर कुछ टाइम बाद आप ऑब्जर्व करोगे ये वाला जो एरिया है ये आगे चल चुका होगा, है ना, ये वाला जो एरिया है ये आगे चल चुका होगा, ये वाला आगे चल चुका होगा, and so on and so forth.
Ma'am अ, पानी में भी तो होते हैं ना नदी में मतलब
हाँ बेटा, बेटा पानी वाली जो होती है वो आपकी I think transverse wave होती है, ठीक है, एक बार मैं भी इसको चेक करूँगी, I think water वाली जो वेव्स हैं वो आपकी ट्रांसवर्स वेव होती है बच्चा,
ओके मैम.
ठीक है बेटा, ऑलराइट। तो अब अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्या हो रहा है, एक जगह पे स्प्रिंग जो है वो कंप्रेस्ड है, दूसरी जगह पे एक्सपैंडेड है, और यही कंप्रेशन और जो रेयरफैक्शन है ये आपकी आगे ट्रेवल करी जा रही है, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में आपका स्प्रिंग जो है वो कैसे मूव कर रहा है, स्प्रिंग ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, और आपकी जो वेव है वो भी इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है। हाँ बेटा, very good, sound wave is another example, ठीक है, साउंड वेव भी आपका इसी का एग्जाम्पल होता है। Is it okay guys?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, इसको भी एक बार एनिमेशन से मैं आप लोगों को दिखाती हूँ।
Yes ma'am.
साउंड वेव भी इसी लॉन्गिट्यूडनल वेव का एग्जाम्पल होता है बच्चों। ऑलराइट, अब देखो यहाँ पे आपको स्प्रिंग वाली वेव दिखेगी अच्छे से, ठीक है। ये बच्चे ने खाली एक बनाई है, ठीक है, इसने एक डिस्टर्बेंस दी है जिसकी वजह से वो पूरी की पूरी डिस्टर्बेंस एंड तक ट्रेवल कर रही है। तो ट्रेवल कैसे कर रही है? कंप्रेशन और रेयरफैक्शन के थ्रू। कुछ कुछ पार्ट्स कंप्रेस हो रहे हैं, कुछ पार्ट्स एक्सपैंड हो रहे हैं और आपकी वेव आगे ट्रेवल कर जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब कि जो मेरे पार्टिकल्स हैं, जो ये स्प्रिंग वाले पार्टिकल्स हैं, वो ऐसे ही तो ऑसिलेट कर रहा है, ऐसे जा रहा है और ऐसे आ रहा है वापसी, ठीक है, इसी तरीके से तो ऑसिलेट कर रहा है ना स्प्रिंग का पार्टिकल, पार्टिकल तो ऐसे ही ऑसिलेट कर रहा है और वेव जो है वो ऐसे जा रही है। तो ये आपकी is a typical example of longitudinal wave. Alright, longitudinal wave imagine कर पाए हो बच्चों?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, तो अब एक बार लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स वेव का कंपैरिजन भी आप लोग देख लो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये आपकी इक्विलिब्रियम मैंने एक पोजीशन बना रखी है, इक्विलिब्रियम पोजीशन में यहाँ पे ट्रांसवर्स वेव में मैंने एक पार्टिकल भी ले रखा है। You can see that the particle in this case, ठीक है, विजिबल है बेटा, the particle is this case is moving from this place to this place, ठीक है।
Yes, ma'am.
जो आपका पार्टिकल है वो आपका ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, पार्टिकल ऑसिलेशन, और आपकी वेव आप देख सकते हो इस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है, तो ये आपकी ट्रांसवर्स वेव हो गई। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो ये पिंक कलर की पट्टी है इसको देखो, ठीक है, जैसे जैसे आपका कंप्रेशन हो रहा है, जैसे जैसे आपका रेयरफ्रैक्शन हो रहा है, वैसे ये पिंक कलर की पट्टी तो इधर से उधर ही तो घूम रही है, है ना। तो आपकी पिंक कलर की ये जो पट्टी है ये इधर से इधर घूम रही है ना, ये आपकी जो मैं नोट डाउन कर रही हूँ, तो यहाँ पे आपका पार्टिकल कैसे ऑसिलेट हो रहा है आप देख सकते हो, और आपकी वेव भी इसी डायरेक्शन में ट्रैवल कर रही है। So this is a longitudinal wave. ठीक है बच्चों, समझ में आया ये वाला पार्ट? सिंपल है ये समझना,
Yes ma'am.
Yes
Yes
ठीक
Yes ma'am.
ma'am.
है, it's very
ma'am.
Ma'am.
simple to understand, it's very interesting to understand. तो यहाँ से तभी मैंने एनिमेशन डाली ताकि बच्चों को इसको समझने में दिक्कत ना रहे। ठीक है, तो इसका एक सिंपल सा क्वेश्चन आया है बेटा आपके I think NEET के पेपर में ही आया है, वो एक बार देख लेते हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि which of the following statements is true, तो बताओ what do you think is the correct answer in this case? A B C D सारे ऑप्शंस देखो, बताओ क्या सही लग रहा है, सोचो बेटा।
Ma'am option B.
All right, option B, good job, very good, option B is right. And क्यों राइट है? आपको बोला है कि sound waves in air are longitudinal while light waves are transverse, तो यही तो हमने पढ़ा है, है ना।
Yes ma'am.
लाइट जो होती है वो आपकी एक ईएम वेव होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है बेटा, तो ये आपकी ट्रांसवर्स होती है, this is a transverse wave. ठीक है बच्चों, और साउंड जो होती है, sound is your longitudinal wave. ठीक है, so option B is the right answer. ठीक है, वेरी गुड अनुष्का, नरगिस, पायल, आप लोगों ने भी चैट पे आंसर कर रखा है, good job. Is this clear? यहाँ तक क्लियर है सब बच्चों को?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, चलो अब आगे मूव करते हैं। अब जो अगला टॉपिक हमें पढ़ना है, एसएचएम की इक्वेशन याद है? हमने सबसे पहले एसएचएम समझ लिया था, ऑसिलेशन समझ लिया था, पीरियोडिक फंक्शन समझ लिया था, फिर हमने इक्वेशन ही लिखी थी ना, y is equal to A sin omega t plus phi. तो वही हमें यहाँ पे भी लिखनी है कि वेव की इक्वेशन हम कैसे लिखेंगे। ठीक है, वही सेम चीज हमें यहाँ पर भी लिखनी है कि वेव की इक्वेशन हम कैसे लिखेंगे। ठीक है बेटा,
Yes ma'am.
ठीक है, चलो तो अब अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो वेव हमारी बनती कैसे है, सबसे पहले ये देखो। ठीक है, तो यहाँ पर अब मैं फिर से वही बता रही हूँ कि सपोज आपकी एक वेव बन रही थी और मैंने क्विकली कैमरा से ये कैप्चर कर ली। So this is the, this is how I am drawing a wave at a particular instant of time. अगर मैं आगे कुछ दो तीन सेकंड बाद देखूँगी तो ये वेव आगे शिफ्ट हो चुकी होगी। ठीक है बच्चों, तो ये वेव को जो हम ड्रॉ करते हैं वो हम किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे ड्रॉ कर रहे हैं। आपकी वेव हमेशा ऐसी ही नहीं दिखती, वो आगे भी मूव कर जाती है। यहाँ पर एक्स जो है वो एक तरीके से डिस्टेंस रिप्रेजेंट करता है कि डिस्टेंस कितना कवर कर लिया आपकी वेव ने, किस डिस्टेंस के बारे में बात कर रही हूँ। और वाई जो होता है, वाई एक्सिस पे आप डिस्प्लेसमेंट प्लॉट करते हो। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट किसकी? पार्टिकल की, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल, क्योंकि आपके सारे पार्टिकल्स किसी एम्पलीट्यूड से ऑसिलेट कर रहे हैं, they are oscillating with an amplitude which is resulting in the wave moving forward. ठीक है, तो हो क्या रहा है, सपोज मैं वेव को ड्रॉ कर रही हूँ कुछ ऐसे, ठीक है, आपकी वेव को हम ऐसे ही ड्रॉ करते हैं। इस तरीके से आप वेव को ड्रॉ करते हो। तो बेटा आप इस सिचुएशन में अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हो सारे पार्टिकल्स को, तो आपको पता है कि सारे के सारे पार्टिकल्स मस्त एसएचएम परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, all the particles in this situation are doing what, they are performing SHM. ठीक है बेटा, तो इस वाले केस में जब मैं पार्टिकल्स को ड्रॉ करूँगी तो यहाँ पर सपोज क्या हो रहा है कि ये वाला जो पार्टिकल है, यहाँ पर जो पार्टिकल है वो यहाँ तक पहुँचा, ये उसका पोजीशन हो गया, ये उसका एसएचएम हो गया, ये वाला यहाँ तक पहुँचा, ये वाला यहाँ तक पहुँचा, and so on and so forth. ठीक है, अब अगर मैं कुछ टाइम बाद यही सेम वेव को प्लॉट करूँ, सपोज मेरी अब ये जो वेव है ये आगे चली गई, ठीक है, ये वाली जो मेरी वेव है अब ये थोड़ी सी आगे आ गई, तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा ना मामला। ठीक है, पीछे से एक नई वेव आ गई, यही वाली ये ब्लू वाली लाइन दिख रही है सब बच्चों को बेटा?
Yes ma'am.
Yes ma'am.
ठीक है, तो इमेजिन कर पा रहे हो कि हाँ मैम ऐसे वेव आपकी आगे चली जाएगी। ठीक है बेटा, तो अब आप यहाँ पे देखो कि पार्टिकल्स का मोशन कैसे चेंज हो रहा है। जो ये पार्टिकल यहाँ पे था अब वो पार्टिकल यहाँ पे पहुँच गया, जो पार्टिकल यहाँ पे इस साइड पे था अब वो पार्टिकल आपका यहाँ पहुँच गया। अब ये वाली जो येलो वाली वेव है उस पे ये जो पार्टिकल था वो एक तरीके से जीरो सा पे था, अब वही सेम पार्टिकल आपका यहाँ पहुँच गया। ठीक है, तो हो क्या रहा है कि आपके जो पार्टिकल्स हैं वो ही तो एसएचएम कंटिन्यूअसली परफॉर्म कर रहे हैं। एसएचएम अलग-अलग, अ, टाइम इंटरवल में अलग-अलग फेजेस के साथ वो एसएचएम परफॉर्म कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी जो वेव है वो आगे ट्रेवल कर रही है। यहाँ तक समझ में आया कि वेव का मतलब क्या होता है, एसएचएम क्यों पढ़ना है हमें वेव के पहले, क्योंकि सारे पार्टिकल्स इंडिविजुअली तो एसएचएम परफॉर्म कर रहे हैं ना। तो अगर आपको एसएचएम की इक्वेशन नहीं आती होगी, आप वेव की इक्वेशन कैसे बताओगे, वेव को कैसे समझोगे? ठीक है बेटा, is this okay guys?
Yes ma'am.
Ma'am. Yes
Yes ma'am, very good. तो अब मुझे ये चीज बताओ कि अगर मुझे y की वैल्यू जाननी है, अगर सपोज मुझे y की वैल्यू जाननी है तो मुझे क्या-क्या पता होना चाहिए? सबसे पहले तो मुझे पता होना चाहिए डिस्टेंस, है ना। अगर मुझे y की वैल्यू जाननी है तो मुझे डिस्टेंस की वैल्यू पता होनी चाहिए, x की वैल्यू पता होनी चाहिए, है ना, कि मैं कौन से पार्टिकल के बारे में बात कर रही हूँ, कि भाई कौन से पार्टिकल के बारे में बात कर रहे हो, इसके बारे में बात कर रहे हो, इसके बारे में बात कर रहे हो, कौन से पार्टिकल के बारे में बात कर रहे हो, तभी तो उसकी डिस्प्लेसमेंट बताऊँगी ना मैं। और उसके अलावा अब ये जो पार्टिकल है ये पूरा एम्पलीट्यूड कवर कर सकता है ना, यहाँ भी हो सकता है, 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 कहीं पे भी हो सकता है। ठीक है, ये तो वो बात हो गई कि अगर मेरे पास एक स्टेडियम है, ठीक है, अब मेरे पास ऐसे स्टेडियम है, जैसे मैं बोल रही थी ना कि वो स्टेडियम में वेव बनती है, तो अब स्टेडियम में जो वेव है उसमें लोग अलग-अलग सीटों पे बैठे हैं। तो सबसे पहले अगर आपको मुझे डिस्प्लेसमेंट बतानी है कि कोई बंदा एग्जैक्टली अभी इस टाइम पे कहाँ पे है, तो मुझे आपको, आप लोगों को मुझे बताना पड़ेगा कि मैम ये इस वाली सीट पे बैठा है, किस सीट पे बैठा है वो बताना पड़ेगा। ऑल्सो अब ये जो बंदा ये कंटिन्यूअसली ऊपर नीचे उछल रहा है, तो आपको मुझे कोई पर्टिकुलर टाइम भी तो बताना पड़ेगा कि मैम इस टाइम पे बताओ कि ये बंदे की डिस्प्लेसमेंट क्या थी।
Yes ma'am.
है ना? क्योंकि जो बंदा है वो कंटिन्यूअसली उछल रहा है तो मुझे नहीं पता कि वो हवा में है, सीट पे है, नीचे गिरा हुआ है, क्या चल रहा है, मुझे नहीं पता। ठीक है तो वो मुझे कैसे पता चलेगा अगर मुझे टाइम पता होगा? तो इसका मतलब है कि अगर मुझे y की वैल्यू पता करनी है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ़ अ पार्टिकल पता करनी है, तो मुझे x और t दोनों पता होने चाहिए। Is this okay guys?
Yes ma'am.
Ma'am repeat कर
अच्छा एक बार रिपीट कर देती हूँ। मैं बोल रही हूँ y आपकी डिस्प्लेसमेंट ऑफ़ अ पार्टिकल है, तो अगर मुझे डिस्प्लेसमेंट ऑफ़ अ पार्टिकल की वैल्यू बतानी है तो वो आपकी x पे भी डिपेंड करेगी कि कौन से पार्टिकल के बारे में बात हो रही है, किस डिस्टेंस के बारे में बात हो रही है, है ना? And it will also depend on the time, क्योंकि आपका जो पार्टिकल है वो कंटिन्यूअसली मोशन में है। तो अगर आप उस पार्टिकल को ऑब्जर्व कर रहे हो, मुझे पता चल गया किस टाइम पे ऑब्जर्व कर रहे हो, वही तो बताना पड़ेगा ना। ठीक है कि मैम बताओ कि एक मीटर पे, एक मीटर पे जो पार्टिकल है वो एक सेकंड पे कहाँ था, तभी तो आप बता पाओगे उसकी एग्जैक्ट डिस्प्लेसमेंट,
यस मैम.
है ना बेटा? तो इसीलिए बोला जाता है कि ये जो y है it is a function of x and time. ठीक है, इसीलिए ये चीज बोली जाती है कि ये जो y होता है it is a function of x and time. All right, तो सबसे पहली तो यही हमारी टर्म आ गई कि y जो है आपका x और टाइम का फंक्शन होना चाहिए। बट सारे फंक्शंस जो x और टाइम के होते हैं they are not representing a wave. अगर मैं आपको एग्जांपल दूँ तो suppose y is equal to x cube minus three t square है, तो आपको लगता है ये वेव इक्वेशन है, मैं बता देती हूँ कि ये नहीं है, this is not a wave. ठीक है, वैसे ही अगर सपोज मैं y को लिख दूँ, क्या लिखें बताओ, log के टर्म में लिख देते हैं, log of t raise to four multiplied by x cube, तो बेटा this is also not a wave, ये भी आपकी वेव नहीं है, this is also not a wave. ठीक है, तो इसका मतलब है कि ये तो हमें समझ में आया that y should be a function of x and time, but ऐसी कुछ कंडीशंस भी हैं जो आपको फॉलो करनी पड़ती है जिसकी वजह से आप बोलते हो कि ये जो इक्वेशन है ये वेव इक्वेशन रिप्रेजेंट कर रही है या नहीं कर रही। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है बच्चों?
Yes ma'am.
Yes.
ठीक है, तो अब उन कंडीशंस, वो जो कंडीशंस हैं वो आप नोट डाउन कर लो। ठीक है कि व्हाट आर दी कंडीशंस, तो इसकी हेडिंग भी मैं वही डाल रही हूँ, कंडीशंस फॉर y, जो भी आपका ये y ऑफ़ एक्स टी है, टू बी अ वेव। ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास एक नया मैथमेटिकल टूल आएगा जो होता है आपका पार्शियल डिफरेंशिएशन। ठीक है, तो पहली कंडीशन यही होती है कि अगर आप इस y को डिफरेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू टाइम, बेटा पार्शियल अभी तक आपने जब डिफरेंशिएशन की बात करी है हम लिखते हैं dy by D T. ऐसा हम क्यों करते हैं? क्योंकि जो भी मेरा फंक्शन है वो खाली एक वेरिएबल पे डिपेंड कर रहा है। ठीक है, बट यहाँ पे आपका जो y है वो x पे भी डिपेंड कर रहा है, टाइम पे भी डिपेंड कर रहा है। तो इस केस में हम पार्शियल डिफरेंशिएशन का यूज करते हैं। यहाँ पे हम लिखते हैं del square y upon del t square, जो कंडीशन है it must be equal to a constant multiplied by del square y upon del x square. मतलब अगर मैं y को डिफरेंशिएट कर रही हूँ टाइम के रिस्पेक्ट में दो बार, it must be equal to some constant multiplied by the differentiation of y with respect to x if I am doing that twice. यहाँ पर जो k है आपका it is not equal to zero, it is a constant value.
Is it okay guys?
Yes ma'am.
ठीक है बेटा। और एक और कंडीशन क्या होती है, एक दूसरी अभी मैं इसको ना एग्जांपल देके भी समझाऊँगी, तो बच्चों को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि ये पार्शियल डिफरेंशिएशन का क्या मतलब है, वो मैं आपको एग्जांपल देके भी समझाऊँगी बच्चा।
Yes.
एक और कंडीशन क्या होती है कि y जो होता है it should be defined, y should be defined for all values, for all values of x and time, for all values of x and time. ठीक है, मतलब चाहे x infinity हो, चाहे टाइम इन्फिनिटी हो, चाहे x zero हो, चाहे टाइम जीरो हो, x की कोई भी वैल्यू है, टाइम की कोई भी वैल्यू है, y हमेशा डिफाइंड होना चाहिए। Is it okay?
Yes ma'am.
ठीक है, तो अब इसका एक एग्जांपल देके मैं आप लोगों को ये चीज समझाती हूँ। इसका एक एग्जांपल ले लो बच्चों। तो सबसे बढ़िया एग्जांपल है हमारी जो वेव की इक्वेशन होती है, वही इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है, ताकि आप समझ पाओ कि वो पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब क्या है। तो हमने क्या बोला, वेव इक्वेशन जो होती है वो आप लोग नोट डाउन कर सकते हो। वेव इक्वेशन आती है A sine of omega t minus k x के बराबर, प्लस के एक्स भी आ सकता है, माइनस के एक्स भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। तो इस तरीके की हमारे पास वेव इक्वेशन आती है बच्चों। तो अब हमने दो कंडीशंस क्या देखी थी। पहली कंडीशन थी that del square y upon del t square must be equal to constant multiplied by del square y upon del x square. ठीक है, ये जो k है और ये वाला k same नहीं है। ये वाला जो k है यहाँ पर del square y upon del t square is equal to k del square y upon del x square में this case just saying that there should be a constant value this side. और दूसरी कंडीशन हमने क्या देखी थी कि y should be defined, इसको भी ना मैथ्स में कुछ शॉर्ट से लिखते हैं, मुझे याद नहीं आ रहा कैसे लिखते हैं। Y should be defined for all values of x and time. ठीक है, तो सबसे पहले ये सेकंड वाली कंडीशन देखो, ये पहले वाली कंडीशन तो डिफरेंशिएट करके आएगी। साइन के अंदर है टाइम और x की वैल्यू, तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है? What is the maximum value of sine?
One.
बिल्कुल सही, साइन की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है और मिनिमम वैल्यू कितनी होती है? Minus one. तो अगर यार t की वैल्यू जीरो है, x की वैल्यू जीरो है, t infinity है, x zero है, कुछ भी अगर आपके पास x और t का कॉम्बिनेशन है, साइन की तो मैक्सिमम वैल्यू वन या माइनस वन ही आ सकती है ना। तो y तो हमेशा आपका डिफाइंड होगा, y की वैल्यू या तो फिर a रहेगी या फिर माइनस ए रहेगी या फिर उसके बीच में रहेगी। Y की वैल्यू डिफाइंड होने का क्या मतलब है कि y कभी भी आपका इन्फिनिटी नहीं आना चाहिए, तो y infinity नहीं आएगा इस केस में, तो सेकंड कंडीशन तो आपकी फुलफिल हो गई।
Yes ma'am.
अब ये फर्स्ट कंडीशन के बारे में बात करते हैं, उसका मतलब क्या है ये समझते हैं। तो फर्स्ट कंडीशन का क्या मतलब है, del y by del t का क्या मतलब है, del y by del t. तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि y आपका टाइम पे भी डिपेंड कर रहा है, x पे भी डिपेंड कर रहा है। तो इसको मैं टाइम के टर्म्स में भी डिफरेंशिएट कर सकती हूँ, x के टर्म्स में भी कर सकती हूँ। पार्शियल डिफरेंशिएशन कहते हैं इसको, तभी मैं इसको डेल बोल रही हूँ, मैं इसको डी नहीं बोल रही। Del y by del t का क्या मतलब होता है कि आप यहाँ पर जब आपका एक से ज्यादा वेरिएबल होता है ना फंक्शन में, तब हम इसका यूज करते हैं। तो अब आप यहाँ पर क्या करोगे, x को कांस्टेंट मानोगे और टाइम के टर्म्स में इसको डिफरेंशिएट कर दोगे।
ठीक है, x को मान लो कांस्टेंट कि x आपका चेंज नहीं हो रहा और खाली टाइम के टर्म्स में इसको डिफरेंशिएट कर दो तो आपके पास क्या आ जाएगा, साइन का कॉस हो जाएगा, और क्योंकि यहाँ पर ओमेगा है तो यहाँ पर ओमेगा भी आ जाएगा आपके पास, है ना। अगर के एक्स मेरा कांस्टेंट है, मैंने खाली टाइम के टर्म्स में इसको डिफरेंशिएट कर दिया, ठीक है बेटा। और अगर मैं इसको एक और बार डिफरेंशिएट कर दूँगी तो मेरे पास del square y upon del t square आ जाएगा। एक और बार डिफरेंशिएट करने में कॉस आपको देगा माइनस साइन, ठीक है, तो एक माइनस लिख दिया और साइन का एक्सप्रेशन लिख दिया। यहाँ पे ओमेगा ऑलरेडी था, एक और ओमेगा आ जाएगा तो ओमेगा स्क्वायर बन जाएगा। Is this okay guys? Differentiation सब रिवाइज कर लो, बार बार बोल रही हूँ ये चैप्टर में डिफरेंशिएशन ट्रिग्नोमेट्री दोनों का यूज होता है, ठीक है बच्चों, क्लियर है यहाँ तक? यहाँ पे मैंने के एक्स को रखा कांस्टेंट। पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है कि जो भी दूसरा वेरिएबल है उसको आप कांस्टेंट मान लो और टाइम के टर्म्स में इसको डिफरेंशिएट कर दिया। Is this okay? Yes. अब अगर मुझे x के टर्म्स में करना है ये सेम चीज, तो अब मैं क्या करूँगी, टाइम को कांस्टेंट मान लूँगी कि ये जो ओमेगा टी वाली टर्म है ये कांस्टेंट है, तो फिर से साइन को डिफरेंशिएट करूँगी तो कॉस आएगा। अब यहाँ पर x के साथ में माइनस के है तो यहाँ पर मेरे पास माइनस के से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगी। जो आपके पास वेरिएबल के साथ में कांस्टेंट होता है उसी से तो मल्टीप्लाई करते हैं, तो माइनस के से मल्टीप्लीकेशन हो जाएगी, ठीक है। और अगर मैं इसको फिर से डिफरेंशिएट करूँगी तो कॉस का माइनस साइन हो जाएगा, तो minus a sine of omega t minus k x आया मेरे पास। और फिर से यहाँ पर माइनस के है तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस के का whole square. Is this okay guys, yes और नो? पहले वाले केस में हमने x को कांस्टेंट रखा, टाइम के टर्म्स में डिफरेंशिएट किया। दूसरे वाले केस में हमने टाइम को कांस्टेंट रखा, x के टर्म्स में डिफरेंशिएट किया। अगर इसको और अच्छे से समझना है तो सपोज मेरे पास y की वैल्यू है three x minus two t, तो अगर मैं इसमें del y by del t लिखती हूँ तो मैं x को मान लूँगी कांस्टेंट, इसकी डिफरेंशिएशन हो जाएगी जीरो, टाइम को डिफरेंशिएट करूँगी खाली माइनस टू बचेगा। और अगर मैं del y upon del x लिख रही हूँ तो अब मैं टाइम को कांस्टेंट मानूँगी, थ्री एक्स की डिफरेंशिएशन तीन आ जाएगी सीधा, टू टी की डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगी। समझ में आया ये पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है?
Yes ma'am.
ठीक है बेटा, तो ये बहुत सिंपल सा बढ़िया सा कॉन्सेप्ट है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये दोनों सेम सेम से ही तो आ रहे हैं, del square y upon del t square और del square y upon del x square, ये तो दोनों सेम से ही लग रहे हैं। तो अगर मैं इन दोनों को डिवाइड कर लूँ, del square y upon del t square divided by del square y upon del x square, अगर आप इसकी वैल्यू देखोगे तो ये माइनस ए से माइनस ए कटा, साइन वाली टर्म से साइन कट गया, खाली omega square upon k square बचेगा, है ना। और ये जो होता है ये आपका कांस्टेंट होता है।
ये जो होता है ये आपका कांस्टेंट होता है। इसका मतलब है ये जो गिवन है, गिवन आपके पास वेव इक्वेशन है, ठीक है। That is why इसको हम वेव इक्वेशन कहते हैं। Is this okay guys? ये कैसे आया मैम, क्यों आया मैम, क्या हुआ मैम, सब कुछ समझ में आया? क्लियर है बच्चों? पक्का?
Yes ma'am.
ठीक है, तो लेकिन अब ये तरीका तो <coughs> ये जो तरीका है ये तो लेकिन काफी बड़ा नहीं है। अगर आपको हर बार वेव के लिए ऐसे ही चेक करना पड़े तो ये तरीका काफी बड़ा नहीं हो गया? स्क्रीन विजिबल है बेटा?
ये yes.
बेटा इस क्वेश्चन में मैंने विभा कुछ भी नहीं किया, यहाँ पर मैंने सिंपली आपकी del y by del t की वैल्यू निकाली, एक्स को कांस्टेंट रखा, टाइम के टर्म्स में डिफरेंशिएट किया, del square y upon del t square की भी वैल्यू सेम, एक्स को कांस्टेंट रख के टाइम के टर्म में डिफरेंशिएट कर दिया। ठीक है बच्चा, del y by del x अगर आपको निकालना है तो आप टाइम को कांस्टेंट रखोगे, एक्स के टर्म्स में डिफरेंशिएट करोगे, और फिर से मैंने del square y upon del x square same method से निकाल लिया। अगर अब मैं इन दोनों को डिवाइड कर रही हूँ तो मेरे पास आंसर क्या आ रहा है, omega square upon k square, जो मेरा कांस्टेंट है। तो मेरी फर्स्ट कंडीशन भी तो सेटिस्फाई हो गई ना कि डेल स्क्वायर वाई अपॉन मतलब del square y del t square divided by del square y del x square एक कांस्टेंट होना चाहिए, यही तो थी फर्स्ट कंडीशन। ठीक है विभा बच्चा, is that okay? Okay ma'am. अब इसकी शॉर्टकट क्या होती है? शॉर्टकट इसका बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। इसको आप बोलो शॉर्टकट, शॉर्ट ट्रिक, कुछ भी बोल लो, ठीक है। इसको मैं ऐसे शॉर्टकट बोलती हूँ, शॉर्ट क्या बोलूँ, चलो शॉर्टकट बोल देते हैं, शॉर्टकट। शॉर्टकट क्या है कि अगर आपका जो y है, y आपका फंक्शन है किसका, a x plus minus b t का, ठीक है। मतलब x के साथ में कुछ भी कांस्टेंट मल्टीप्लाइड है, b के साथ में कुछ भी कांस्टेंट मल्टीप्लाइड है, और इस तरीके का आपके पास y का फंक्शन है, तो ये हमेशा आपकी वेव इक्वेशन ही आएगी। यहाँ पर जो a और b है वो आपके कांस्टेंट्स हैं, a and b are constants, ठीक है। तो ये वाली जो होती है ये आपके पास हमेशा वेव इक्वेशन ही आती है, provided, provided that y is defined, y is defined for all x and t। Provided कि y जो है वो आपका सारे के सारे x की वैल्यूज के लिए और सारे के सारे टाइम की वैल्यूज के लिए डिफाइंड है, तब ये वाली जो चीज रहती है ये सच होती है, ठीक है। तो आपकी जो y होती है वो हमेशा आपकी वेव इक्वेशन होती है। तो अगर अब मैं एक दो एग्जांपल्स देखूं, ठीक है, कलर चेंज करते हैं, ग्रीन कलर से देखते हैं। अगर अब मैं जो पिछला वाला एग्जाम्पल देखा था वो ही देखूं, हमने क्या देखा था, y है a sine of k x minus omega t देखा था ना, या उल्टा था, omega t minus k x था, चलो कुछ भी है, omega t minus k x कर देते हैं, यही देखा था ना पिछला एग्जाम्पल। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक फंक्शन आ गया ना a x minus b t का, इसके सिचुएशन में ओमेगा और के आपके कांस्टेंट है, और ये वाली सारी की सारी इसमें जो आपकी y की वैल्यूज है they were defined for all x and time as well, that is why this was a wave equation. Is it okay guys?
Yes ma'am.
ठीक है, तो अब चलो ये समझ में आया, तो चलो आप लोग मुझे बताओ कि अगर मैं y को लिख दूं two x minus three t, so will this be a wave equation? क्या ये वेव इक्वेशन होगी?
नो मैम।
क्यों नहीं होगी बेटा? Why not?
Function नहीं है कोई।
क्यों, क्या हो गया? Two x minus three t खुद ही एक फंक्शन है,
हो जाएगा।
फिर हो जाएगा बेटा। अच्छा ये चीज समझो कि ये आपका फर्स्ट वाली सिचुएशन तो सेटिस्फाई कर रहा है, a x plus minus b t का ये फंक्शन है, बट यहाँ पर दिक्कत है एक। दिक्कत क्या है कि y की वैल्यू आपकी इन्फिनिटी हो जाएगी ना, अगर x आपका इन्फिनिटी हुआ या फिर आपका टाइम जो है वो इन्फिनिटी हुआ, तो y की value is not defined. Y is not defined in this case for all values of x and t. Y is not defined for all values of x and t, right? Can you guys see that?
Yes ma'am.
ठीक है, तो इस रीजन की वजह से this will not be a wave equation, not a wave equation. It is not because कि ये ax plus minus bt के फॉर्म में नहीं है. It is not a wave equation because y is not defined for, um, certain values in this case. All right, is that okay? ठीक है, ऐसे ही एक दो एग्जांपल हम और लेते हैं ताकि आपकी ये वाली चीज थोड़ी सी क्लियर हो। ठीक है, एक और एग्जांपल अगर मैं लूँ आपका, सपोज मेरे पास है y is equal to one upon x plus three t का होल स्क्वायर। तो अब बताओ कि do you think this is a wave equation? क्या ये वेव इक्वेशन रिप्रेजेंट कर रहा है? Do you guys think this is representing a wave equation? सोच के बताओ बच्चों। सूरज बोल रहा है नो, क्यों नहीं कर रहा बेटा? Why do you think it is not representing a wave equation?
Ma'am इसमें भी इन्फिनिटी हो सकती है ना वैल्यू।
हाँ, कैसे होएगी इन्फिनिटी? अगर अब यहाँ पर भी मैं x की वैल्यू जीरो पुट कर दूं, t की वैल्यू जीरो पुट कर दूं, तो मेरा y इन्फिनिटी नहीं हो जाएगा?
हाँ। Yes ma'am.
ठीक है, तो this is also not a wave equation. ठीक है, ये भी आपकी वेव इक्वेशन नहीं होती। ओके, एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं, अब एग्जाम्पल्स ही ले रहे हैं। एक एग्जाम्पल ये आपका अच्छा एग्जाम्पल है, y is equal to e raise to minus two x plus four t का स्क्वायर। तो अब इसका बताओ क्या ये वेव इक्वेशन है या नहीं है? Do you guys think this is a wave equation और नॉट? देखो ये वाला भी जो आपका फंक्शन है ये भी आपका function of a x plus b t ही है, <clears throat> क्योंकि यहाँ पे भी two x plus four t का ही फैक्टर है ना, दोनों कांस्टेंट है। बताओ बेटा, do you guys think this is a function और नॉट?
वेव फंक्शन है ये, वेव इक्वेशन है। ऑलराइट, तो this is actually a wave equation. ये आपकी वेव इक्वेशन रिप्रेजेंट करती है, क्योंकि आप देखोगे कि y में आप कोई भी वैल्यू ले लो, सपोज x और टाइम आपके जीरो हो गए, ठीक है, तो आपके x और टाइम अगर जीरो हो गए तो e की वैल्यू कितनी हो जाएगी, e रेज टू जीरो, मतलब वन के बराबर हो जाएगी। और अब अगर आपके x और y दोनों इन्फिनिटी हो गए तो e की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस इन्फिनिटी, मतलब जीरो। ठीक है, तो इस सिचुएशन में y is defined for all values of x and t, y is defined for all values of x and time. Is that okay guys?
Yes ma'am.
यहाँ तक सबको समझ में आया बेटा? आगे चलूं?
Yes ma'am.
ठीक है, वेरी गुड। तो अब आगे चलते हैं। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और समझना है। हमने ये चीज तो देख ली कि y जो होता है it is a function of a x plus minus b t. ठीक है, तो यहाँ पर आपकी a का जो, अ, म-, मतलब मैग्नीट्यूड है, जो साइन है a का और b का जो साइन है, उससे आप बता सकते हो कि आपकी वेव किस डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही है। कैसे? अगर आपका a x plus b t है, मतलब दोनों का साइन सेम है, या फिर आपके पास minus a x minus b t है, मतलब दोनों का जो कोफिशिएंट है वो या तो फिर पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, मतलब दोनों का कोफिशिएंट सेम है, तो इस केस में वेव जो है आपकी it travels in negative x direction, wave travels in minus x direction. ठीक है, वेव जो होती है आपकी माइनस एक्स डायरेक्शन से ट्रेवल करती है फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। ठीक है, वेव आपकी राइट टू लेफ्ट ट्रेवल करेगी माइनस एक्स डायरेक्शन में, इस तरीके से वेव ट्रेवल करती है। And on the other hand अगर दोनों के जो साइन है वो ऑपोजिट है, आपके पास है minus a x plus b t या फिर आपके पास है ए एक्स माइनस बी टी, ठीक है, तो इस सिचुएशन में आपकी जो वेव होगी, स्टक है स्क्रीन, अच्छा बताओ बेटा स्टक है, अभी विजिबल है बच्चों? ठीक है, तो मैंने क्या बोला कि अगर दोनों के साइन आपके सेम है, दोनों के साइन पॉजिटिव है या दोनों के साइन नेगेटिव है, तो जो वेव है वो नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करेगी, राइट से लेफ्ट ट्रेवल करती है। और अगर दोनों के साइन ऑपोजिट है, एक का पॉजिटिव एक का नेगेटिव है, तब जो आपकी वेव है वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करती है। ठीक है, wave travels in plus x direction. ठीक है, इस केस में आपकी प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करती है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। ठीक है, लेफ्ट टू राइट आपकी वेव जो है वो ट्रेवल करती है। तो इस डायरेक्शन में आपकी जो वेव है that is travelling. Is it okay guys, यहाँ तक क्लियर है बेटा?
ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ से आती है हमारे पास, आप यहाँ से वेव की स्पीड भी बता सकते हो, वेव की स्पीड भी बता सकते हो। वेव की स्पीड कितनी होगी, जो आपका कोफिशिएंट ऑफ टाइम है divided by coefficient of x, तो v is equal to b upon a. ठीक है, coefficient of time divided by coefficient of x होता है आपका, b अपॉन ए आपके पास आता है। Is it okay till here everyone?
Yes ma'am.
Yes ma'am. ठीक है बच्चों, तो अभी हम अगली क्लास में वैसे आगे और मूव ऑन करेंगे, बट आप देखोगे कि कोई भी अगर आपकी वेव है तो वो इस तरीके से आती है, मतलब x माइनस वी टी का फंक्शन होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि क्योंकि x माइनस वी टी है तो जो डायरेक्शन होती है इस केस में, डायरेक्शन क्या रहती है आपकी, पॉजिटिव एक्स एक्सिस वाली। पॉजिटिव एक्स एक्सिस मतलब left to right, left to right आपकी वेव मूव कर रही है, इस तरीके से आपकी वेव मूव करती है। ठीक है, ये आपके पास वेव का मोशन रहता है। और यहीं पे अगर आपके पास x प्लस वी टी कर दूँ मैं, तो ये जो डायरेक्शन है, this direction is of negative x axis. ठीक है, तो अब आपकी जो वेव है वो नेगेटिव एक्स एक्सिस की टुवर्ड्स ट्रैवल कर रही है, it is travelling from right to left. ठीक है, right to left it is travelling and this is the direction of the wave. ठीक है बच्चों, इज इट ओके? ठीक है, तो आज की क्लास में हमें इतना ही पढ़ना है। अगली क्लास में हम देखेंगे कि ये जो y का एक्सप्रेशन हमारे पास आता है, so y depends on x and time, आपका x और टाइम पे ही आपका y जो है वो डिपेंड करता है। और आप देखोगे कि y का जो एक्सप्रेशन आपके पास आता है वो आता है a sine of k x plus minus omega t plus minus phi. कुछ इसी तरीके का एक्सप्रेशन हम लोगों ने एस एच एम में भी देखा था, बस वहाँ पे के एक्स वाली चीज नहीं थी, ओमेगा टी प्लस फाई था। ठीक है, यहाँ पर आपके पास के एक्स वाली चीज और ऐड हो गई है, बस इतना ही डिफरेंस है। ठीक है, तो ये हम अगली क्लास में डिराइव करेंगे। Is it okay everyone? ठीक है बेटा,
Yes ma'am.
okay ma'am, yes ma'am, very good.